अध्याय पाँच देख रहे हैं the legislature. Legislature यानी कि विधायिका। जो हम डिस्कशन करने जा रहे हैं, सबसे पहले हम कोशिश करेंगे जानने की कि legislature होता क्या है। Legislature, इसमें पार्लियामेंट आती है, इसमें विधानसभा आती है, विधान परिषद। ये ऐसी जगह है जहाँ पर कानून बनते हैं, रूल रेगुलेशन बनते हैं। पार्लियामेंट में आप लेंगे लोकसभा को और राज्यसभा को, और विधानमंडल जो है, जब स्टेट की मैं बात करता हूँ तो इसमें विधानसभा होगी और विधान परिषद होगी। इनका इंपॉर्टेंस क्या है दोनों का, इनके काम क्या है, फंक्शन क्या है, और इनके पास पावर क्या है, किस तरीके से लॉ एक बनता है, एक लॉ बनने का, कानून बनने का तरीका क्या है, और कैसे पार्लियामेंट एग्जीक्यूटिव को कंट्रोल करती है, किस तरीके से पार्लियामेंट अपने आप को रेगुलेट करती है। पार्लियामेंट अपने आप सब अपने आप को भी तो रेगुलेट करती है, क्योंकि एक सरकार है वो भी पार्लियामेंट के अंदर से ही आती है। सबसे पहला सवाल उठता है कि हमें ज़रूरत क्या है पार्लियामेंट की, क्यों हमें चाहिए लोकसभा, क्यों हमें चाहिए राज्यसभा। पहली बात समझने की कोशिश करिए कि विधायिका जहां पर कानून बनते हैं वो हमारे देश के लिए, पूरे कंट्री के लिए, वो केवल लॉ बनाने की, कानून बनाने की संस्था नहीं है। केवल it's not merely a law making body. पहले लोकसभा राज्यसभा को मैं समझाने की कोशिश करता हूं। तो अगर हम संसद की बात करेंगे तो इसमें एक लोअर हाउस होता है, एक अपर हाउस होता है। जो लोअर हाउस है उसको हम लोकसभा कहते हैं और जो अपर हाउस है उसको हम राज्यसभा कहते हैं। जो लोकसभा है, लोअर हाउस, यहां पर जो एमपीज आते हैं उनको डायरेक्टली हम लोग इलेक्ट करते हैं। राज्यसभा में डायरेक्ट नहीं लोग आते हैं, एमएलए जो होते हैं स्टेट के वो इलेक्ट करते हैं। हर एक स्टेट के लिए, हर एक स्टेट के लिए सीट्स फिक्स है। तो जो सांसद है, इन सबको सांसद कहते हैं, चाहे लोकसभा के हों चाहे राज्यसभा के हों। अब ये जो लोग साहब लोग आ गए हैं ये कानून बनाने की प्रक्रिया में शामिल होते हैं। लोकसभा में एक मेजॉरिटी की सरकार होती है, यानी एक ऐसी पार्टी होगी या कॉम्बिनेशन ऑफ पार्टी होगी, उनको मेजॉरिटी होगी। जैसे लोकसभा में 543 सीट्स है, दो और जोड़ा दीजिए तो एंग्लो इंडियंस के लिए 543 से जिसके पास दो सौ तिहत्तर, दो सौ चौरासी नहीं, दो सौ तिहत्तर, टू सेवेंटी थ्री एक मैजिक नंबर होता है। अगर वो नंबर अचीव करिए, इसका आधा मान लीजिए, तो जैसे ही आप इसके एक नंबर आप अचीव कर लेते हैं तो इसी में से जो मेजॉरिटी ले लेती है 273 का जो आंकड़ा पार कर लेती है, वो प्राइम मिनिस्टर बन, उनमें से एक नेता चुन लेते हैं, वो प्राइम मिनिस्टर हो जाते हैं और वो पीएम जो है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर चूज कर लेते हैं। तो वो जो है लोकसभा में एक पार्ट होता है, लोकसभा में एक मेजॉरिटी हो गई, उनमें से कुछ लोग होते हैं, एक आदमी तो उसमें से बन जाता है प्राइम मिनिस्टर और वो कुछ काउंसिल ऑफ मिनिस्टर चूज कर लेता है। इसके बाद जितने भी लोग होते हैं वो सारे के सारे अपोजिशन में रहते हैं। कई लोग बाहर से भी सपोर्ट कर सकते हैं इस गवर्नमेंट को, लेकिन मोस्टली अपोजिशन होते हैं। तो केवल आप सरकार को मत देखिए, जो अपोजिशन में जो लोग हैं, जो लोग एमपी बन के आए हैं, वो भी तो है। गवर्नमेंट अगर अपना काम नहीं करते हैं तो ये क्या कर सकते हैं, ये वॉकआउट कर सकते हैं, अपना संसद के बाहर जा सकते हैं, डेमोन्स्ट्रेशन कर सकते हैं, प्रोटेस्ट कर सकते हैं। एक तरीके से एक विभेद भी होता है और, और इनमें मित्रता भी होती है, सहयोग भी होता है, दोनों तरीके से। अगर मान लीजिए किसी दुश्मन कंट्री ने कोई अटैक किया तो सबके सब एक साथ हो जाते हैं, चाहे अलग-अलग विचारधारा क्यों ना हो, ये दोनों मिलके, मतलब चाहे अपोजिशन पक्ष और विपक्ष, फॉर अगेंस्ट, वो सब मिल जाते हैं। और वो बाहरी आक्रमण या ऐसा कोई चीज होती है, जैसे कोई ऐसा वायरस आ गया जो पूरे देश को अटैक कर रहा है, तो ये सब मिल के काम करते हैं। तो हमारे पास ये जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है, ये जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है, इनको भी हम अलग-अलग तरीके से डिवाइड करते हैं। जैसे, जैसे आपका कैबिनेट मिनिस्टर्स हो गए, मिनिस्टर ऑफ स्टेट्स मिनिस्टर हो गए, तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स वो हो गए जो सारे के सारे मिनिस्टर हो गए। इसमें कुछ स्पेश-, स्पेशल मिनिस्टर होते हैं करीबन 15 से 20, ये पार्लियामेंट के करीब होते हैं, मतलब, अ, प्राइम मिनिस्टर के करीब होते हैं। इसका मतलब ये इन, इनको बड़े, अ, भारी भरकम मंत्रालय दिए जाते हैं। जैसे जो कैबिनेट है वही चीज़ें शुरू करती है, पॉलिसी के लिए चीज़ें वहीं से शुरू होती है कैबिनेट से। अब यहाँ से हमको थोड़ा सा क्रिटिसिज्म भी मिलता है कि भाई काउंसिल ऑफ मिनिस्टर और प्राइम मिनिस्टर के पास सब कुछ आ गया, अपोजिशन का क्या काम है, तो राज्यसभा का क्या काम है। यह हमेशा क्रिटिसिज्म होता है कि सारा पावर तो आपने प्राइम मिनिस्टर और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को दे दिया, लोगों ने जो एमपी चुने उनका क्या, लोगों ने जो राज्यसभा में भेजा उनका क्या। लेकिन फिर भी वो सब लोग लोकसभा के मेंबर होते हैं या राज्यसभा के होते हैं। तो अगर कोई भी चीज़ उनको पास करनी हो, बिल पास करना हो, किसी भी चीज़ को कानून बनाना हो, तो फिर उनको एक, एक स्ट्रांग लीडर, जैसे आप नरेंद्र मोदी जी देख रहे हैं, उनको भी पार्लियामेंट फेस करना पड़ता है, क्योंकि पार्लियामेंट में केवल वही लोग तो नहीं है, वही केवल नहीं है, इसके अलावा बाकी लोग जितने भी हैं, हर एक कॉन्स्टिट्यूएंसी आए हुए एमपी होते हैं। तो हर एक आदमी जो इस संसद में है, एमपी है, उसकी भी उतनी महत्ता है। तो जो सरकार है उनको दोनों को सेटिस्फाई करना है, लोकसभा को भी सेटिस्फाई करना है, राज्यसभा को भी सेटिस्फाई करना है, पार्लियामेंट को सेटिस्फाई करना। मतलब एक, एक मैं एग्जांपल देता हूं कैसे होता है।
बहुत बहुत सारे एग्जाम्पल दिए, उनमें से मैं एक लेता हूँ। हुआ ये कि 2002 28 फरवरी की बात है, जसवंत सिंह साहब थे फाइनेंस मिनिस्टर, उन्होंने कहा कि जो प्राइस है, बहुत जो फर्टिलाइजर है, उर्वरक है, और कुछ ईटेबल्स पे भी उन्होंने पाँच परसेंट का प्राइस कहा कि पाँच परसेंट राइज हो जाएगा। जैसे ही ये उन्होंने बात रखी पार्लियामेंट में, विरोधियों ने विरोध किया और उसके बाद ये जो इंक्रीज प्राइस है उर्वरक पे, उनको उनको वापस लेना पड़ेगा, क्योंकि जो विपक्ष था उसका बहुत ज़बरदस्त विरोध था। इसीलिए हमें पार्लियामेंट की ज़रूरत पड़ती है। हम ये कहेंगे कि प्राइम मिनिस्टर और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर ही क्यों ना चूज कर ले, हमें जो पार्लियामेंट में लोग हैं वो विरोध करेंगे अगर कोई गलत चीज़ हो रही है देश के रिस्पेक्ट में, किसानों के रिस्पेक्ट में कोई चीज़ गलत हो रही है, उसका विरोध करने के लिए, उसको रोकने के लिए हमारे पास एक पूरी व्यवस्था है जिसमें संसद का बहुत बड़ा रोल है। तो इस तरीके से आप देखिए कैसे अपोजिशन का रोल इतना महत्वपूर्ण हो जाता है। कुछ समय से ऐसा हो रहा है कि अभी हमारे पास अपोजिशन इतना स्ट्रांग नहीं है। तो एक सवाल होना चाहिए कि चलिए लोकसभा की बात तो समझ में आती है, राज्यसभा क्यों है साहब? ये राज्यसभा का क्या मतलब है? लोकसभा में ही सारे काम हो जा रहे हैं। देखिए, जो फिर से मैं आपको बताता हूं, हमारे पार्लियामेंट में लोकसभा है, राज्यसभा है। लोकसभा में वो वे ऐसी व्यवस्था है, यहां पर सब इलेक्टेड लोग आते हैं, डायरेक्ट इलेक्शन होता है। राज्यसभा जैसे नाम बोल रहा बोला जा रहा है इसका, राज्य यानी कि स्टेट से रिलेटेड है ये। अलग अलग डाइवर्सिटी है इसमें, अलग कल्चर है, अलग लोग हैं। क्यों अब देखिए, जम्मू कश्मीर का एक आदमी, एक एमपी आया और एक तमिलनाडु का एमपी आया राज्यसभा में, सब अलग हो गए। तो लोकसभा जो है वो फेडरल स्ट्रक्चर में सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए है, उसमें एक पक्ष है, विपक्ष है। लेकिन राज्यसभा जो है वो स्टेट को रिप्रेजेंट करती है। हम इन दोनों को मिला के पार्लियामेंट कहते हैं, इन दोनों को हम मिला के संसद कहते हैं। तो दो हमारे हाउसेस हो गए, इन दोनों को मिला के आप विधायिका कहेंगे। तो दो हाउसेस जो होते हैं, जब दो होते हैं तो इसको हम कहते हैं बाई कैमरल legislature, जहां पर दो हाउसेस होते हैं। जैसे हमारे पास लोकसभा है, राज्यसभा, इसको हम कहते हैं बाई कैमरल legislature. ध्यान रहेगा, दो हाउसेस बाई कैमरल, बाई मतलब होता है दो। जो राज्यसभा है इसको हम कहते हैं काउंसिल ऑफ स्टेट्स। राज्यसभा को हम रोज राज्यसभा को हम कहते हैं काउंसिल ऑफ स्टेट, और जो जो लोकसभा है उसे हम कहते हैं house of people, house of people. अब हमारे पास 28 स्टेट है, 28 स्टेट्स में हमको ये फ्रीडम दी, हमने फ्रीडम दी रखी है, मतलब संविधान ने दे रखी है कि वो यूनिकैमरल भी रख सकते हैं, बाई कैमरल भी रख सकते हैं। यानी एक किसी भी स्टेट में वो स्टेट वाले एक उनकी केवल विधान, जैसे विधान विधानमंडल है तो विधानसभा हो सकता है, विधानसभा और विधान परिषद भी हो सकता है। जैसे मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूं बाई कैमरल। अब जम्मू एंड कश्मीर इसमें नाम आ रहा है, जम्मू कश्मीर जो है वो अब स्टेट नहीं है, तो वहाँ पर केवल एक ही रहेगा, मतलब वहाँ पर विधान सभा ही रहेगी, विधान परिषद नहीं होगा। तो जम्मू कश्मीर हट चुका है। जम्मू कश्मीर में पहले 5 अगस्त 2019 से पहले वहाँ पर विधानसभा भी थी, विधान परिषद भी था। तो जम्मू और कश्मीर को मैं हटा रहा हूँ। इसके अलावा आप आंध्र प्रदेश और तेलंगाना को भी जोड़िए। आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में भी जो दो विधानसभा विधान परिषद दोनों हैं, तो कितने हो गए? छह हो गए। आज के समय में जब हम बात कर रहे हैं तो छह ऐसे स्टेट्स हैं जहाँ पर बाई कैमरल legislature है। ध्यान रहेगा आपको। जम्मू कश्मीर को हटा दीजिए, तेलंगाना को जोड़ दीजिए, क्योंकि तेलंगाना अभी लेटेस्ट बना है, 2014 में बना है। तो इसीलिए हम विधानमंडल और अगर हम स्टेट की बात करते हैं तो यहाँ पर एक अगर बाई कैमरल है तो विधानसभा भी होगी, विधानसभा भी होगी, ये जिसमें विधायक आएँगे जो लोग उनको इलेक्ट करेंगे। विधान परिषद में वो तरीका है, इसमें डायरेक्ट इलेक्शन वाले लोग नहीं आते। तो विधानमंडल को मिला, विधानमंडल होता है विधानसभा और विधान परिषद को मिला के बोल रहे हैं। तो छह आपके पास ऐसे स्टेट्स हो गए जहाँ पर आज के समय, आज के समय छह जगह पे बाई कैमरल व्यवस्था है। जिस तरीके जो हमारा देश बहुत बड़ा है, डाइवर्सिटी बहुत ज्यादा है, तो वहाँ पर दो हाउसेस की आवश्यकता हो जाती है। क्यों? क्योंकि हमको रिप्रेजेंटेशन हर एक सोसाइटी का चाहिए, साथ में हमको जो ज्योग्राफिकल रीजन्स है, अलग-अलग जो भौगोलिक परिस्थितियाँ हैं, वहाँ के लोगों को भी लाना है, रियासतों को, प्रोविंस को, सबको लेके आना है। तो हमको पूरे एक कंट्री को रिप्रेजेंट करना है। कंट्री को रिप्रेजेंट करने के लिए लोकसभा हमारे पास है ये, और हर एक प्रोविंस को रिप्रेजेंट करने के लिए हमारे पास राज्यसभा है। एक और फायदा है बाई कैमरल का, क्या फायदा है? मान लीजिए लोकसभा एक बिल लेके आई, बिल पास कर दिया उसने, उन्होंने लॉ बनाने की कोशिश की, अब उन्होंने लॉ बना दिया, लेकिन हो सकता है कि जल्दी हो उनको या सत्ता का दुरुपयोग किया जा रहा हो, तो हर एक, हर एक जो बिल है, केवल मनी बिल को छोड़ के हर एक बिल को राज्यसभा में जाना होगा। राज्यसभा का दृष्टिकोण क्या होगा, पर्सपेक्टिव क्या होगा, वो स्टेट के हिसाब से सोच रही होगी, राज्य राज्यसभा स्टेट के हिसाब से सोच रही होगी। तो जो बिल आएगा उसको राज्यसभा उस तरीके से देखेगी जो, जो स्टेट के लिए भी फायदा करे। तो अगर कोई कॉन्ट्रडिक्शन है, कोई दिक्कत है, तो ये हो सकता है कि अमेंडमेंट्स बता सकते हैं, रिकमेंडेशन दे सकते हैं, रिकमेंडेशन दे सकते हैं। तो एक तरीके से रिकंसिडरेशन हो सकता है। जैसे मैंने कोई एक पत्र लिखा या कुछ आर्टिकल लिखा, आपको दिखा दिया, आपने उसमें गलतियाँ पकड़ ली, तो आपका रहना जरूरी हो गया। एक और एक इसीलिए दो नहीं होते, एक और एक ग्यारह होते हैं। तो यहाँ पर पहला, पहला ये है फायदा लोकसभा का कि डिवर्सिटी के स्ट्रक के, हमारे देश के डिवर्सिटी के इसमें बहुत सब जो सब लोग रिप्रेजेंटेशन हो जाए। और दूसरी फायदा यह हुआ कि डुअल कंसंट्रेशन, कंसिडरेशन हो जाए, कोई भी एनॉमली है, कोई भी दिक्कत है, कोई भी कॉन्ट्रडिक्शन है, उसको राज्यसभा पकड़ सकती है, क्योंकि राज्यसभा में वो लोग आते हैं जो एक्सपर्ट होते हैं। राज्यसभा की बात शुरू करते हैं।
राज्यसभा जो है वो हमारा अपर हाउस है, वो हमारा अपर हाउस है। और स्टेट, स्टेट के जो स्टेट से आते हैं लोग यहाँ पर, या, या ये कहें स्टेट वाले जो एमएलएज हैं, मैंने आपको कहा था कि राज्यसभा जो है काउंसिल ऑफ स्टेट्स है, जो स्टेट legislature में जो लोग आते हैं वही राज्यसभा के जो मेंबर आते हैं वो एमएलए इलेक्ट करते हैं। आप और मैं इसमें इन्वॉल्व नहीं होते, आप और नहीं होते, इसमें एमपी भी नहीं होते। इसमें जो स्टेट में एमएलए है, स्टेट में जो विधायक है, वो राज्यसभा को इलेक्ट करते हैं, राज्यसभा के जो मेंबर हैं वो इलेक्ट करते हैं। अब आप देखें, मैं आपको आइडिया बताता हूं। हमारे पास 245 सीट्स है और ये जो मैक्सिमम है 250 तक जा सक-, जा सकती है, 245 है 250 तक जा सकती है। हर एक स्टेट उसके पॉपुलेशन के हिसाब से, हर एक स्टेट उसके पॉपुलेशन के हिसाब से उनको सीट मिलती है। जैसे उत्तर प्रदेश से इक्कीस सीट, इकतीस सीट है, 31। उत्तर प्रदेश से जो राज्यसभा के सांसद होंगे वो 31 होंगे, 31। काउंसिल ऑफ स्टेट्स में या राज्यसभा में 31 मेंबर जाएंगे, क्योंकि उत्तर प्रदेश में 23 करोड़ लोग रहते हैं, सबसे बड़ा राज्य है। अब आप आइए जरा सिक्किम की लीजिए एग्जाम्पल, त्रिपुरा का लीजिए एग्जाम्पल, मतलब लाखों में इसकी जनसंख्या है, करोड़ भी नहीं पहुंची है। तो यहां पर लोग कम है, जगह भी कम है, इसीलिए यहां से एक ही मेंबर जाता है। तो जो रीजन जिसका ज्यादा पॉपुलेशन होगा, जिसका एरिया ज्यादा होगा, वहां पर ज्यादा सीट दी गई है, राज्यसभा में ज्यादा सीट दी गई है। और जहां पर पॉपुलेशन कम है, पॉपुलेशन लोग कम है, वहां पर वहां से कम सीटें गई हैं, मतलब उस उनके पॉपुलेशन के हिसाब से दी गई है। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की अगर मैं बात करूं तो वहां पर वो, वो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका यानी कि अलग-अलग स्टेट्स है, हर एक स्टेट है, वहां पर इक्वल रिप्रेजेंटेशन है। एक स्टेट बहुत बड़ी पॉपुलेशन है, एक स्टेट थोड़ी कम पॉपुलेशन है। तो पह-, पहले की बहुत ज्यादा पॉपुलेशन होने के बावजूद भी जो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में जो सेनेट होती है, जैसे हमारे यहाँ राज्यसभा है ना, वहां पर सेनेट है। इस सेनेट में इस राज्य, बड़े राज्य से भी एक आदमी आएगा और छोटे राज्य से भी एक ही आदमी आएगा। ध्यान रहेगा, छोटे बड़े दोनों राज्यों से एक ही आदमी जाएगा सेनेट में, यूएसए में। हम, हम लोग अफोर्ड नहीं कर सकते अपने देश में। अब आप उत्तर प्रदेश की जनसंख्या देखिए, 23 करोड़, और क्या आप, आपको सही लगता है कि वहां से केवल एक ही आदमी जाए, एक ही आदमी रिप्रेजेंट करे? लॉजिकल नहीं लगता, लॉजिकल नहीं लगता। जैसे ऐसे और भी है, ऐसे केवल महाराष्ट्र है और बिहार है, वहां पर भी अच्छी खासी पॉपुलेशन है, तो वहां से भी अच्छे खासे मेंबर जो है वो राज्यसभा में आते हैं। जर्मनी में भी हमारे पास बाई कैमरल legislature है, दो लेजिस्लेचर्स हैं यहाँ पे, एक फेडरल असेंबली है, बुंडेस्टैग कहते हैं उसको, एक फेडरल काउंसिल है जिसको बुंडेस रैट कहते हैं। तो जर्मनी में भी बाई कैमरल व्यवस्था है। मैं एक और आपको जरा एग्जाम्पल देना चाहूंगा। वो एग्जाम्पल कुछ इस तरीके से है कि यहां पर ये 2020 का है अप्रैल में कि राज्यसभा के मेंबर जो रिटायर हो जाएंगे, राज्यसभा के ये जो मेंबर हैं ये अप्रैल 2020 में ये रिटायर हो जाएंगे, इतने मेंबर्स, महाराष्ट्र के 7 लोग इस तरीके से। तो राज्यसभा में, इसको बहुत ध्यान से सुनिएगा, राज्यसभा में मान लीजिए 245 मेंबर है, तो इनके एक तिहाई मेंबर हर दो साल में, हर दो साल में एक तिहाई मेंबर, हर दो साल में एक तिहाई मेंबर रिटायर हो जाते हैं। हर, फिर से समझिएगा, हर दो साल में जितने भी मेंबर्स हैं उनके एक तिहाई मेंबर, वन थर्ड मेंबर वो रिटायर हो जाएंगे। इसका मतलब election of commission of India, India हर दो साल में इलेक्शन करेगी इन, इन सब सीटों के लिए जो जो खाली हो रही है। राज्यसभा हमेशा चलती रहती है, हमेशा दो तिहाई लोग हमेशा राज्यसभा में आपको मिलेंगे, यानी कि ये जो सांसद हैं, दो तिहाई सांसद, वो हमेशा आपको राज्यसभा में मिलेगा, क्योंकि राज्यसभा के जो मेंबर होते हैं वो छह साल के लिए इलेक्ट होते हैं, ये पांच साल के लिए नहीं होते, ये छह के लिए होते हैं, और इनका री इलेक्शन भी हो सकता है, ये बार बार इलेक्ट हो सकते हैं। तो राज्यसभा कभी भी खत्म नहीं होती। मान लीजिए राज्य, मान लीजिए एक तिहाई सीट के लिए होता है, ध्यान रखिए राज्यसभा जो है वो कभी भी डिसॉल्व नहीं होती, वो हमेशा फंक्शनिंग होती है। फायदा क्या है, what is the profit, advantage क्या है इसमें? एडवांटेज ये है कि आप लोकसभा को देखिए, लोकसभा तो पांच साल होता है और हर एक सेशन में मानसून सेशन होगा, विंटर सेशन होगा, हमेशा नहीं चलती है। ऐसा नहीं कि हम नौ से पाँच नौकरी जाते हैं, हर दिन हमें करना पड़ता है, ऐसा नहीं होता। ये अगर कोई ऐसा मान लीजिए बहुत इंपॉर्टेंट बिल आ गया, देश के सामने एक ऐसी चीज आ गई जो बिल वो पास होना ही होना है, लोकसभा तो है नहीं, तो वो राज्यसभा अवेलेबल है, राज्यसभा में इस बिल को पेश किया जा सकता है और फिर इसके, इसके ऊपर जो उचित कार्रवाई है वो की जा सकती है। क्योंकि राज्यसभा में अगर कोई अर्जेंट बिजनेस है, कोई अर्जेंट काम है, तो उसके लिए राज्यसभा जो कि हमेशा एक्टिव रहती है, कम से कम दो तिहाई मेंबर एक्टिव रहते हैं, वो काम कर सकते हैं। अब हम लेंगे लोकसभा की बात। देखिए जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली है, यहां पर जो मेंबर है, यानी जो लोकसभा में है वो एमपी है और लेजिस्लेटिव असेंबली में एमएलए है, ये लोग हम, इनको हम और आप, हम लोग इलेक्ट करते हैं, ध्यान रहे हम लोग इलेक्ट करते हैं इनको। तो हम पूरा देश जो है वो अलग-अलग भाग में, अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूएंसी में डिवाइड हो जाता है। जब स्टेट है तो उसके लिए हम कहते हैं कि ये निर्वाचन क्षेत्र है, ये विधायक का, विधायक का निर्वाचन क्षेत्र है। इसी तरीके से एक और ये डिवाइड डिवीजन इस तरीके से होता है कि एक मान लीजिए एक स्टेट है, डिवीजन इस तरीके से होता है कि मान लीजिए सौ विधायक यहाँ से आने हैं तो इनको सौ भागों में डिवाइड कर दिया जाएगा, एक सौ सौ, एक स्टेट को। और इनको इस तरह डिवाइड किया जाएगा कि पॉपुलेशन ऑलमोस्ट हर एक हर एक पार्टीशन में सेम हो। तो एक कॉन्स्टिट्यूएंसी से एक ही आदमी इलेक्ट होगा। इसी तरीके से लोकसभा में भी ऐसा है, लोकसभा का क्षेत्र काफी बड़ा होता है, जिसे जो लोकसभा का एमपी क्षेत्र कहते हैं। अब जो एक एमपी सिलेक्ट हो, हो रहा है या फिर एक विधायक सिलेक्ट हो रहा है, इलेक्ट हो रहा है, ये सब यूनिवर्सल एडल्ट सफरेज से होता है। 1989 के पहले 21 साल था, लेकिन उसके बाद अब 18 साल हो गया है, यानी 18 साल के ऊपर अगर आप हो गए हैं तो आप वोट कर सकते हैं। जैसे हमारे पास लोकसभा में 543 कॉन्स्टिट्यूएंसी है, ये 1971 के बाद चेंज नहीं हुई है, आज भी 543 आपके पास कॉन्स्टिट्यूएंसी है। तो लोकसभा जो है वो पाँच साल के लिए इलेक्ट होती है, लोकसभा पाँच साल के लिए इलेक्ट होती है, ये मैक्सिमम है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि लोकसभा कई ऐसे सालों में हमने देखा कि लोकसभा इससे पहले ही भंग हो गई है ना, क्योंकि लोकसभा ने पूरा टर्म कंप्लीट नहीं कर पाया। उसका कारण ये था कि या तो उन्होंने या तो उन्होंने विश्वास खो दिया या कोई ऐसी सिचुएशन आ गई। तो अगर मेजॉरिटी की कोई पार्टी है, मान लीजिए कोई कोएलिशन है, दो तीन पार्टी ने मिलकर कोएलिशन बनाया है, एक ने पीछे पैर खींच लिया, सपोर्ट देना बंद कर दिया, या कोई बाहर से समर्थन दे रहा है उसने बाहर से समर्थन देना बंद कर दिया, तो फिर इनके जो नंबर है वो कम हो जाएंगे, जो कि एक मैजिक नंबर है 273, 274 तक का नंबर होता है वो। तो वो ये जो गवर्नमेंट है वो तो गिर जाएगी, इसको कहते हैं गवर्नमेंट का गिरना। तो यहाँ पर जो प्राइम मिनिस्टर, मान लीजिए प्राइम मिनिस्टर है, जब ये एडवाइस कर दे, कई बार ऐसा हुआ है, एक बार अटल बिहारी वाजपेयी साहब ने कहा, जब इंडिया शाइनिंग चल रहा था, साढ़े चार साल में उन्होंने कहा कि लोकसभा को भंग कर दीजिए। जब बीजेपी के जो बीजेपी के पार्टी के जो प्राइम मिनिस्टर साहब थे, अटल बाहर अटल बिहारी वाजपेयी साहब ने, उन्होंने कहा कि प्रेसिडेंट को कि साढ़े चार साल हुए, ज़रा एक काम करिए, लोकसभा को साढ़े साल साढ़े चार साल में ही कहा कि भंग कर दीजिए, क्योंकि उस समय इंडिया शाइनिंग चल रहा था, उनको लग रहा था कि वो बहुत भारी मतों से जीत जाएंगे, लेकिन बीजेपी हार गई। तो ये मैं कह रहा का मतलब हुआ साढ़े चार साल में वो खत्म कर सकते हैं इसको। तो पार्लियामेंट के काम क्या होते हैं? पार्लियामेंट की बहुत सारे काम होते हैं। पहला काम यह है, पहली चीज ये है कि लेजिस्लेटिव फंक्शन, यानी कानूनी जो कार्य है, लेजिस्लेटिव काम। पहली चीज ये होती है कि ये चीफ लॉ मेकर बॉडी है, मतलब लॉ बनाने के लिए, कानून बनाने के लिए जो मेन संस्था है वो यही है, सबसे पहली संस्था ये है।
तो यहाँ पर एक बिल ड्राफ्ट होने का काम जो है वो कौन करता है? एक मिनिस्टर साहब होंगे। वो मिनिस्टर जो है उन, वो अपने जो ब्यूरोक्रेट्स होंगे, जो आईएएस वगैरह होंगे, उनको कहेंगे नौकरशाहों को कि देखिए एक बिल को ज़रा ड्राफ्ट करिएगा हमारे लिए, वो सुपरवाइज करेंगे क्योंकि जो आगे लॉ बनना है, क्योंकि ये दोनों के दोनों हाउसेज में पास होना है। एक बिल को ड्राफ्ट कर दिया गया। अब ये जो बिल है, क्योंकि ये किसके सुपरवाइजेशन हो रहा है, जरूर जरूर जरूरी, क्योंकि एक एक मंत्री नहीं बनाता इसको, ब्यूरोक्रेट बनाते हैं। अब जब ड्राफ्टिंग हो गई, जब ड्राफ्टिंग हो गई, उसके बाद ये कौन सा समय इसको पार्लियामेंट में पेश की, पेश किया जाएगा, ये कैबिनेट मिलकर डिसाइड करती है। मतलब जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है, जिसमें कैबिनेट का सबसे ऊंचा दर्जा है, वो डिसाइड करते हैं कि जो लोग मिनिस्टर नहीं है, जो मिनिस्टर जो है वो भी वो भी बिल जो है वो अपने बिल पेश कर सकते हैं, वो भी बिल पेश कर सकते हैं। लेकिन इनका पास होना बहुत, एक एक मान लीजिए कोई एक एक्स पार्टी का कोई एक एमपी है, वो पेश करता है, लेकिन अगर वो बिल प्रेजेंट करता है, लेकिन अगर सपोर्ट नहीं है उसको गवर्नमेंट का, तो बहुत ही हाईली अनलाइकली है कि वो पास होगा, वो पास नहीं हो पाएगा, बहुत मुश्किल है। लेकिन तो ये पहला टास्क हो गया, बिल हमने कॉन्स्टिट्यूट वो बना दिया, ड्राफ्ट कर दिया, कब होना है क्या होना है कैबिनेट ने डिसाइड कर लिया। दूसरी चीज़ है कि जो एग्जीक्यूटिव है, यानी जो कार्यपालिका है पार्लियामेंट में, जैसे मैंने आपको बताया था कि एक मेजॉरिटी पार्टी है और वो जो मेजॉरिटी पार्टी है और अपोजिशन भी है, तो अपोजिशन भी है, इसके साथ अपोजिशन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है, क्योंकि विरोध विरोधी या किसी चीज़ को वो बेसिकली अपोजिशन जो है वही तो कंट्रोल कर रही है इस सरकार को, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर और प्राइम मिनिस्टर को कंट्रोल कर रहे हैं। इनको चेक एंड बैलेंस में रखना, किसी भी सरकार को चेक एंड बैलेंस में रखा उसके अपोजिशन का काम है, किसी भी पार्टी के हो सकते हैं ये अपोजिशन में। तो यहां पर क्योंकि ये मेजॉरिटी जो पार्टी है, जो गवर्नमेंट है, वो के ऐसा ना हो कि वो दुरुपयोग कर ले सत्ता का, या ऐसा कोई काम कर ले, ऐसा कोई बिल ट्रांस बना दे जो पूरे देश के लिए तबाही मचा दे, लोगों के लिए ठीक ना हो। तो अपोजिशन है, क्योंकि अपोजिशन ही चेक करेगा। तीसरा काम होता है वो फाइनेंशियल काम होता है। तो गवर्नमेंट जो है पैसा, गवर्नमेंट का खजाना है, बहुत सारे रिलीफ फंड्स हैं, बहुत पैसा है, तो वो जो कमा रहे हैं अलग अलग रेवेन्यू सोर्सेज से, जैसे डायरेक्ट टैक्सेस होते हैं और इनडायरेक्ट टैक्सेस होते हैं। ये जो डायरेक्ट टैक्स इनडायरेक्ट टैक्स है, वहां से सरकार को अच्छा खासा पैसा आता है। अब ये गवर्नमेंट के खजाने में चला जाता है। अब इस खजाने को किस तरीके से खर्च किया जाएगा, कहां कहां खर्च किया जाएगा, किन किन पॉलिसीज में, किन किन योजनाओं में इसको खर्च किया जाएगा, तो ये जो है वो उनको अप्रूवल लेना पड़ेगा लोकसभा का। तो गवर्नमेंट का यह है कॉन्स्टिट्यूशनल एक उनकी ऑब्लिगेशन है कि वो अकाउंट बताएं कि भाई कितना पैसा आया, कितना पैसा गया, कौन सा पैसा कहाँ गया, कौन सा पैसा कहाँ कहाँ खर्च किया गया।
तो, तो ये गवर्नमेंट इज़ बिल्कुल बाउंड है, गवर्नमेंट बिल्कुल बाउंड है कि वो legislature को यानी कि विधायिका को ये बताए, यानी कि गवर्नमेंट को, गवर्नमेंट पार्लियामेंट को बताए कि ये हमारा बजट है, हमारा ये बजट है, वित्त मंत्री जो है, वित्त मंत्री इसको पेश करते हैं। ही और शी मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि वहाँ अभी निर्मता, निर्मला सीतारमण हमारी फाइनेंस मिनिस्टर है, तो बजट वो पेश करती हैं, सारे लोगों के सामने वो चीज़ें आती है कि किसमें क्या खर्च हो रहा है, किसमें नहीं हो रहा है, इसमें गवर्नमेंट जरा ओवर स्पेंडिंग ना कर पाए, इसके लिए चेक एंड बैलेंस होता है। अब एक और काम है रिप्रेजेंटेशन। देखिए पार्लियामेंट जो है वो क्या है? पार्लियामेंट हर एक, हर एक रीजन से, हर एक सोशल बैकग्राउंड से एमपीज आ रहे हैं, तो एक तरीके से ये रिप्रेजेंटेशन है पूरे देश का, पूरे देश का एक मुखौटा है, हर एक एमपी एक कॉन्स्टिट्यूएंसी को रिप्रेजेंट कर रहा है। तीसरी एक और चीज आती है इसमें, वो है डिबेटिंग फंक्शन, यानी पक्ष विपक्ष। अगर आप इस लाइव टेलीकास्ट देखते होंगे राज्यसभा और लोकसभा, तो वहां पर लोगों को आपस में बातचीत करते हुए देखेंगे, सरकार से सवाल पूछते हुए देखेंगे, सरकार के पक्ष को जवाब देता हुआ देखेंगे। तो आपस में कोई एक बिल आ गया तो वहां पर एक बाकायदा एक लंबा चौड़ा डिस्कशन होता है, अपोजिशन के लोग भी होते हैं और रूलिंग पार्टी भी होते हैं। तो ये हो सकता है कि पार्लियामेंट हर एक इश्यू को, हर एक चीज़ को उस, उसको देखे, क्योंकि जो मेन चीज़ सबकी यही होती है कि भाई देश के लिए अच्छा काम हो, है ना, सीख से काम हो रहा है कि नहीं हो रहा है। फिर एक और फंक्शन होता है कॉन्स्टिट्यूएंट फंक्शन। कॉन्स्टिट्यूएंट का, का फंक्शन मतलब क्या है? जो पार्लियामेंट है उसका काम यह है कि वो कॉन्स्टिट्यूएंट्स यानी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज किया जा सकता है। संविधान को का संशोधन जो है वो पार्लियामेंट से ही शुरू होता है। ध्यान रखें, उनको एक बाकायदा मेजॉरिटी मिलनी चाहिए। कुछ ऐसे कानून है जो सरकार आराम से मतलब संशोधन कर सकती है, कुछ ऐसे संशोधन जिसमें लोकसभा राज्यसभा में विशेष बहुमत होना चाहिए। कुछ इलेक्टोरल फंक्शंस है जैसे वाइस प्रेसिडेंट का इलेक्शन होता है, प्रेसिडेंट का इलेक्शन होता है, ये काम इनका होता है। इसके अलावा जुडिशियल काम भी होते हैं। जुडिशियल फंक्शन क्या क्या है? अगर मान लीजिए पार्लियामेंट, मान लीजिए कोई प्रेसिडेंट ठीक से काम नहीं कर रहे या वाइस प्रेसिडेंट ठीक से काम नहीं कर रहे, हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में ठीक से काम नहीं हो रहा या जज ठीक से काम नहीं कर रहे, तो इनके लिए इंपीचमेंट की व्यवस्था है, इनके लिए इनको हटाया जा सकता है, रिमूव किया जा सकता है। यानी कि जो बड़े बड़े लोग हैं उनका इंपीचमेंट, उनको उनके हटाने की प्रक्रिया ये पार्लियामेंट में ही होती है। मैं ये नहीं कहूंगा कि ये राज्यसभा इसमें पूरी तरह इन्वॉल्व है। तो राज्यसभा का पावर क्या है? पहले मैं आपको एक अंतर बताने की कोशिश करूंगा कि पावर क्या है लोकसभा की और पावर क्या है लोकसभा की। तो इनका डिफरेंस समझने की कोशिश करते हैं।
पहली चीज ये है कि लोकसभा लोकसभा जो है वो यूनियन लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट, वहाँ उन दोनों में लॉ बना सकती है। यहाँ पर मनी बिल और नॉन बिल दोनों लाया जा सकता है। राज्यसभा में एक तो मनी बिल के लिए कोई इनका वो नहीं है, ये ये मनी बिल केवल लोकसभा में आ सकता है, राज्यसभा में मनी बिल नहीं आ सकता। केवल राज्यसभा मनी बिल में केवल अमेंडमेंट सजेस्ट कर सकती है, चेंज कर सकती है। फिर से समझिए, मनी बिल लोकसभा में ही आता है, राज्यसभा में नहीं आ सकता है। राज्यसभा कभी भी इसको मना नहीं कर सकती, वो केवल सजेशन दे सकती है, केवल वो सजेशन देगी। हो सकता है राज्यसभा एक्सेप्ट एक्सेप्ट कर ले, हो सकता है इसको न, राज्यसभा ना करे, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो एक और चीज आती है जो टैक्सेशन की बजट बजट पेश करना। दूसरा ये है कि ये जो लोकसभा है ये सवाल पूछती है एग्जीक्यूटिव से, जो जो पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव है उनसे सवाल पूछती है। इसके अलावा यहाँ पर भी राज्यसभा में भी, क्योंकि राज्यसभा में भी पक्ष विपक्ष होता है, वहां पर भी ये सवाल जवाब होते हैं। एक और चीज है, देखें जो कॉन्स्टिट्यूशन है, जो संविधान का संशोधन है, वो लोकसभा में शुरुआत होती है, राज्यसभा में भी हो सकता है। राज्यसभा जब तक जब तक इसको अप्रूव नहीं करेगी, कई कई ऐसे आर्टिकल है जिसमें राज्यसभा में विशेष बहुमत चाहिए होता है। इमरजेंसी की व्यवस्था है, आपातकाल की व्यवस्था है, ये लोकसभा अप्रूव कर सकती है इसको। इसके बाद जो लोकसभा है प्रेसिडेंट वाइस प्रेसिडेंट को इलेक्ट कर सकती है और जो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जज को हटा सकती है। तो यहाँ पर राज्यसभा में भी इसका इनका काम होता है कि वो भी इनको इलेक्शन जिन लोगों का बताया और जिन लोगों का मैंने रिमूवल बताया उसमें इनका रोल होता है, इनका काम होता है। वाइस प्रेसिडेंट जो है, एक और चीज़, वाइस प्रेसिडेंट जो है शुरुआत उसकी राज्यसभा में होनी चाहिए, क्योंकि वाइस प्रेसिडेंट राज्यसभा के सभी सभापति होते हैं। लोकसभा में बहुत सारी कमिटीज बनाते हैं और कमीशन बताते हैं, और राज्यसभा जो है वो यूनियन पार्लियामेंट वो स्टेट लिस्ट के लॉ बना सकते हैं। मतलब जो यूनियन राज्यसभा बेसिकली स्टेट को रिप्रेजेंट कर रही है। अब राज्यसभा की कुछ स्पेशल पावर्स होती हैं। राज्यसभा स्टेट को रिप्रेजेंट कर रही है, तो राज्यसभा के जो मेंबर्स हैं वो एमएलए इलेक्ट करते हैं एक स्टेट के। इनका मेन जो काम है वो ये है कि स्टेट, अपने स्टेट जिससे आए हैं उसकी पावर, उसकी बारे में सोचना। तो यदि यूनियन पार्लियामेंट अगर मान लीजिए एक स्टेट लिस्ट से कुछ हटाना चाहती है या स्टेट लिस्ट से कुछ लेना चाहती है अपने पास, अगर कोई भी कॉन्करेंट लिस्ट में हो और स्टेट लिस्ट में हो, तो स्टेट लिस्ट को अगर यूनियन लिस्ट में लेना चाहे, कोई ऐसी सिचुएशन पैदा हुई, तो इसकी परमिशन लेने के लिए राज्यसभा की परमिशन लेना आवश्यक हो जाता है। राज्यसभा क्योंकि ये स्टेट लिस्ट है, स्टेट लिस्ट से आप सेंट्रल गवर्नमेंट कोई भी चीज ऐसे नहीं ले सकती। तो राज्यसभा नॉर्मली हमने देखा जो इसके मेंबर है वो सब अपने पॉलिटिकल पार्टी को ही देख रहे हैं, कोई स्टेट्स वगैरह को नहीं देख रहा। अच्छा, एक चीज और समझिए, मनी बिल।
पहली चीज़ ये समझिए कि जो खरीदना, खरीद फरोख्त जिसमें पैसा इन्वॉल्व होता है, तो राज्यसभा में ये इनिशिएट नहीं हो सकता। मनी मनी बिल जो है वो केवल राज्य लोकसभा से शुरुआत होती है। एक बार वो पास हो जाता है, वो जाता है राज्यसभा में। राज्यसभा कुछ भी नहीं कर सकती, वो केवल सजेशन दे सकती है, अस्वीकृत नहीं कर सकती, इसको रिजेक्ट नहीं किया जा सकता। राज्यसभा के पास कोई पावर नहीं है कि वो राज्य ये मनी बिल को कैंसिल कर दे। जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स है वो किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, ध्यान रखिए, जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हैं, जो एक्चुअल एग्जीक्यूटिव्स है, वो केवल लोकसभा के लिए उत्तरदायी होते हैं, लोकसभा के लिए आंसरेबल होते हैं, राज्यसभा के लिए नहीं होती है। राज्यसभा के लिए नहीं होती है। राज्यसभा जो मेंबर आते हैं वो एमएलए इलेक्ट करते हैं, हम लोग नहीं इनको इलेक्ट कर रहे हैं। इसका मतलब ये है कि जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसने मैक्सिमम पावर जो दे रखे हैं वो लोकसभा को दे रखे हैं, राज्यसभा को थोड़े कम दे रखे हैं। और भी ऐसी चीजें हैं इसके अलावा, एक तो मनी बिल राज्यसभा का कोई रोल नहीं है, लेकिन इसके अलावा जो नॉन मनी बिल है, मनी बिल में तो कोई रोल नहीं है, नॉन मनी बिल में राज्यसभा का काम है, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करने में इनका काम है, जो प्रेसिडेंट को इंपीच करना है, महाभियोग, वाइस प्रेसिडेंट को हटाना है, ये सब में राज्यसभा लोकसभा दोनों बराबर है। एक फ्लो चार्ट देखिए, एक बिल बनता है पहले, सबसे पहले एक ड्राफ्ट बिल बनता है। ये ड्राफ्ट बिल जो है ये या किस दोनों में हाउस में से किसी में भी आ जाता है। अगर नॉन बिल नॉन मनी बिल है तो वो कहीं भी आ सकता है, लेकिन मनी बिल केवल लोकसभा से ही शुरुआत हो सकती है। तो अगर ये नॉन मनी बिल है तो ये लोकसभा में भी दिया जा सकता है, प्रेजेंट किया जा सकता है, राज्यसभा में भी किया जा सकता है। उसके बाद अलग अलग समितियां होती हैं, एक पार्लियामेंट में अलग अलग समितियां बनी होती हैं, तो ये उस समिति के पास जाता है जो जिससे ये बिल रिलेटेड है, या फिर हाउस में इसको डिस्कस किया जाता है। अब कमेटी जो है इसके ऊपर रिपोर्ट देती है। कई बार ऐसा होता है कमेटी लोगों के इनपुट भी लेती है, एक्सपर्ट्स के इनपुट लेती है। उसके बाद हो सकता है हाउस जो है वो इसको एक्सेप्ट करे ना करे, इस फिर इसके बाद चर्चा होती है, डिबेट होता है, आपस में डिस्कशन होता है, तो बिल या तो एक्सेप्ट हो जाएगा या रिजेक्ट हो जाएगा। बिल एक्सेप्ट हो जाएगा, रिजेक्ट हो जाएगा। अगर हो, एक्सेप्ट हो गया तो ये दूसरे हाउस में चला गया, अगर लोकसभा में तो राज्यसभा में चला जाएगा, राज्यसभा में है तो लोकसभा में चला जाएगा, तो फिर ये दूसरे हाउस में पहुंच जाएगा। अगर दूसरा हाउस जो है वो इसको अप्रूव कर देता है तो बहुत अच्छी बात है, या फिर उसको रिकमेंडेशन में भेज सकता है। अगर दोनों में कुछ कॉन्फ्लिक्ट आता है, लगता है कि कुछ कुछ ऐसी अप्रूवल में दिक्कत आ रही है, तो एक जॉइंट सेशन बुलाया जा सकता है। लोकसभा और राज्यसभा दोनों एक साथ बैठती है और फिर उस पर चर्चा की जाती है।
तो एक जॉइंट सेशन इसे कहते हैं, ये तब किया जा सकता है। ध्यान रखिएगा, जो संविधान संशोधन में है उसमें जॉइंट सेशन की कोई पॉसिबिलिटी नहीं। फिर उसके बाद अगर ये यहाँ से अप्रूव हो जाता है, दोनों अप्रूव कर देते हैं, तो फिर ये जाता है प्रेसिडेंट साहब के पास, राष्ट्रपति साहब के पास। राष्ट्रपति इसको अप्रूव कर सकते हैं या वो वापस भेज सकते हैं संसद में इसे रिकंडरेशन के लिए। तो ये दोबारा प्रोसेस होगा। उसके बाद अगर प्रेसिडेंट साइन कर देते हैं तो ये जो बिल है, जो बिल था वो लॉ बन जाता है, कानून बन जाता है। तो एक बिल क्या होता है जो आगे लॉ बनने वाला है, यानी बिल एक ऐसा ड्राफ्ट है जो आगे प्रपोज लॉ, आगे का जो, जो कानून है उसके लिए बनाया जाता है। Bill is a draft of propose law. तो अलग अलग टाइप के बिल हो सकते हैं। कौन कौन से बिल हो सकते हैं? ये सरकारी बिल हो सकता है, यहाँ ये एक प्राइवेट मेंबर बिल हो सकता हो सकता है, गवर्नमेंट बिल जो है वो मंत्री प्रेजेंट करेंगे। नॉन बिल मनी बिल हो सकता है, मनी बिल होगा, पैसे से रिलेटेड है या नॉन पैसे से रिलेटेड है। जो मनी बिल है वो केवल और केवल लोकसभा में प्रेजेंट हो सकता है। फिर अगर नॉन मनी बिल है तो फिर वो ऑर्डिनरी बिल भी हो सकता है या फिर संविधान संशोधन कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल भी हो सकता है। इसका मतलब यह है जो नॉन मनी बिल है वो हम संविधान संशोधन के लिए भी उपयोग किया जा सकता है, ऐसा कोई बिल हो सकता है आर्टिकल में संशोधन करने के लिए। अगर कोई ऐसा साहब है जो मेंबर नहीं, मतलब मंत्री नहीं है, अगर मंत्री नहीं है, कोई ऐसा कोई ऐसा नॉन मिनिस्टर आदमी है, उसे हम प्राइवेट मेंबर बिल कहते हैं, ये मतलब प्राइवेट हो गया। और गवर्नमेंट बिल जो है वो हमेशा मंत्री प्रेजेंट करेगा। तो एक पॉलिटिकल पार्टी कैसे कैसे ये समझिए कि एक बिल कैसे आएगा, ये किस तरीके से आता है कि जो बिल है, जो मेजॉरिटी होती है, मेजॉरिटी पार्टी, उन्होंने अपने जो इलेक्शन के समय मैनिफेस्टो प्रेजेंट किया होगा कि हम धारा 377 हटाएंगे, हम ये ट्रिपल तलाक लाएंगे, हम राम मंदिर बनाएंगे, हम सी ए ए जो सिटीजन सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल लेके आएंगे, तो और भी ऐसी चीज़ें जो एनआरसी है वो पूरे देश में लागू करेंगे। तो ये सारी चीज़ें जो है उनके मैनिफेस्टो में था। तो जैसे ही वो आए, राम मंदिर का भी डिसीजन हो गया, C A C A C A B C A C A हो गया और एनआरसी लागू होने की बात भी की जा रही है। तो जो ये सब चीज़ें वहां से निकल के आती है, बिल अपने आप नहीं आता। बिल इससे आ हो सकता है, हो सकता है कोई ऐसी पॉलिटिकल पार्टी इनको प्रेशराइज करे, हो सकता है कोई इंटरेस्ट ग्रुप्स हो, हो सकता है मीडिया हो, हो सकता है कोई इंडस्ट्रियल ग्रुप हो। तो वो गवर्नमेंट को कहते हैं साहब इसके लिए कुछ ज़रा एक एक्ट बनाइए, हमको इसकी ज़रूरत है पर्टिकुलर बिल बनाने के लिए। ये सारे तत्व जो है वो रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो एक बिल इस तरीके से शेप लेता है, शुरुआत इसे ऐसे होती है, ऐसे नहीं कि एक एमपी के रात को ख्याल आया सपने में और उसने बिल बना दिया, ऐसे नहीं होता है।
तो एक बिल जो है वो ये समझ लीजिए कि ऐसे ही नहीं बन जाता। एक बिल को बनाने से पहले या उसको ड्राफ्ट करने के बाद ये देखना पड़ता है कि अगर ये लॉ बनना है तो इसके लिए रिसोर्सेज क्या होंगे, पूरी जानकारी होनी चाहिए, यानी कि पूरी इसके बारे में पूरी गहन विचार करना पड़ता है। कैसे अपोजिशन इस पे रिएक्ट करने वाला है, जो विरोधी पार्टी है वो इस पे क्या बात करेगी, और ये जो लॉ है वो किस तरीके से इंपैक्ट करेगा। मान लीजिए जैसे जैसे सीएए आया तो पूरे देश में दंगे होने लगे, पूरे देश में दिल्ली राइट हो गया और फिर बहुत कई कई जगह पे प्रोटेस्ट के लिए लोग बैठ गए। तो ये इलेक्ट जो अगर मान लीजिए कोई ऐसी चीज पेश कर दी जिससे अगली बार वो गवर्नमेंट गिर जाएगी, तो सारे जो पार्टनर्स हैं कोएलिशन में, क्योंकि अगर गठबंधन की सरकार है तो जो ऐसी ऐसे अलायंस में वो ऐसे बिल ही ला सकती है जो सारे के सारे अलायंस एक्सेप्ट करे। जैसे अगर एनडीए है बीजेपी का, तो बीजेपी ऐसा कुछ नहीं ला सकती जिससे बाकी जो पार्टियां हैं उनके अलायंस में वो गुस्सा हो जाए या फिर उनके फेवर में ना हो। तो अगर एक बिल है, मान लीजिए एक एग्जांपल देता हूं मैं, मान लीजिए 18 से 21 साल की एक एक शादी की एज की बात आई, तो इसको कौन शुरुआत करेगा? इसको लॉ मिनिस्ट्री लेगी, इसको लॉ मिनिस्ट्री शुरू करेगी, और जो ministry of women and welfare है वो भी इसमें इन्वॉल्व हो सकती है। अब जो पार्लियामेंट की बात करते हैं, जो बिल है वो लोकसभा में आ सकता है, राज्यसभा में आ सकता है, किसी भी हाउस में आ सकता है। लेकिन जो हमेशा जो मिनिस्टर होता है इसके इससे रिस्पॉन्सिबल, वो हमेशा ये देखा गया है कि वही प्रेजेंट करते हैं इसको। जो भी सब्जेक्ट है, मनी मनी बिल को इंट्रोड्यूस आप केवल लोकसभा में कर सकते हैं, ये शायद हमने चार पांच बार देख लिया। जैसे इस इस केस में जो मैंने बताया, लॉ मिनिस्टर सामने आएंगे, वो ये बिल रखेंगे कि शादी की एज क्या होनी चाहिए, उसके लिए कोई बिल प्रेजेंट करेंगे वो। तो ये चीजें, इसमें एक और चीज है कि डिस्कशन पे बहुत जबरदस्त डिस्कशन होता है, और खास तौर पे जो कमिटीज होती हैं, कुछ कमिटीज जो है वो फॉर्म की जाती है। जो जो पार्लियामेंट है उसमें कमिटीज होती हैं, वो कमिटी में एक्सपर्ट लोग होते हैं, मेन वो लोग होते हैं और बड़े कद्दावर लोग होते हैं। ये बिल उनके पास जाता है, पहले कमिटी इसको देखती है और उसके बाद, इसीलिए कमिटी को आप मिनी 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 legislature कह सकते हैं, लघु विधायिका समझ सकते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रोसेस है। तीसरे स्टेज पे क्या होता है कि जो वोटिंग होती है, वोटिंग कैसे होती है, मतलब अगर नॉन मनी बिल है, अगर ये एक हाउस में पास हुआ तो वो जिसमें मनी बिल नहीं है वो दूसरे हाउस में जा दूसरे हाउस में जाता है, फिर वो सेम प्रोसेस फॉलो होता है। यानी लोकसभा और राज्यसभा में कुछ थोड़ा सा अगर कॉन्फ्लिक्ट है या कुछ डिसएग्रीमेंट है तो एक जॉइंट सेशन बुलाया जा सकता है। और बहुत बहुत कई बार ऐसा हुआ कि मेजॉरिटी तो उनके पास ही होती है जो जिसने सरकार बनाई हुई होती है, तो हमेशा हमेशा लोकसभा ही जीतती है, इसमें भी लोकसभा जीतती है।
यदि एक मनी बिल की बात करें, पैसे रिलेटेड मनी बिल की बात करें, तो राज्यसभा इसमें केवल अपने सजेशन दे सकती है, वो उसमें रिजेक्शन नहीं कर सकती, रिजेक्शन नहीं कर सकती। अच्छा, इसमें एक और चीज है, मान लीजिए राज्यसभा ने इसको अपने पास चौदह दिन से ज्यादा रख दिया। अगर चौदह दिन से ज्यादा रख दिया, इसका मतलब है कि इसको पास मान लिया जाता है, यानी जो भी राज्यसभा ने सजेशन दिए हैं वो लोकसभा मान भी सकती है, लोकसभा उसको इग्नोर भी कर सकती है। किस तरीके से पार्लियामेंट कंट्रोल करती है एग्जीक्यूटिव को? पार्लियामेंट, जैसे मैंने आपको अभी हमने कई बार डिस्कस किया, एक पार्लियामेंट जो है वो सरकार नहीं है, सरकार पार्लियामेंट का एक पार्ट है। इसका मतलब यह है कि कोई भी रूल रेगुलेशन बनाने के लिए एक हमारे पास एक व्यवस्था है, एक मेजॉरिटी पार्टी होगी, मेजॉरिटी के पास प्राइम मिनिस्टर है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है। अब ये लोग जो होते हैं ये एग्जीक्यूटिव होते हैं, एक्चुअल एग्जीक्यूटिव, इसको हम पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव कहते हैं। बाकी जो मेंबर है वो भी तो है, पांच फाइव फोर्टी थ्री मेंबर्स में सरकार के तो कुछ जैसे तीन सौ होंगे, बाकी दो सौ तो उनके हैं। तो वो लोग जो होते हैं वो इस पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव को कंट्रोल करते हैं। लोकसभा के जो लोग हैं कि जो लोग सरकार में हैं वो उनको एक तरीके से संतुलन बिठाने के लिए हो सकता है कि ये पावर का मिसयूज करने लगे। तो यहाँ पर एक लोकसभा की इसलिए व्यवस्था है कि जो मेजॉरिटी पार्टी है वो कोई गलत ना करने लगे, तो कंट्रोल करना बड़ा आवश्यक हो जाता है। तो पार्लियामेंट इनको कंट्रोल करती है। तो इस बहुत तरीके हैं जिससे पार्लियामेंट कंट्रोल कर सकती है कार्यपालिका को, एग्जीक्यूटिव, पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव को। मान लीजिए एक, एक पार्टी, पार्टी ए को बिलोंग करता है, पार्टी बी को बिलोंग करता है। ये पार्टी बी वाला जो है वो अगर उनके खिलाफ बात करता है, यानी जो गवर्नमेंट की पार्टी है उसके खिलाफ अगर किसी कोई एमपी बोलता है तो उनके अगेंस्ट कोई भी एक्शन नहीं ले सकते। ध्यान रखिएगा, अगर संसद में एक साहब खड़े होते हैं और वो कुछ विरुद्ध बात करते हैं, किसी, किसी के क्रिटिसिज्म करते हैं या आलोचना करते हैं, तो उन साहब के अगेंस्ट कुछ एमपी के विरुद्ध कुछ नहीं हो सकता। इसे कहते हैं पार्लियामेंट्री प्रिविलेज, प्रिविलेज कहते हैं। पार्लियामेंट्री प्रिविलेज होता है, ध्यान रखिएगा। कई और ऐसे इंस्ट्रूमेंट हैं, कोई ऐसे हमारे पर उपचार है जिससे पार्लियामेंट्री कंट्रोल होता है। पहली चीज ये है कि हमेशा legislature जो है, जो विधायिका है, हमेशा ये देखती है कि भाई जो पॉलिसीज बन रही है, लॉ वो अगर इंप्लीमेंट कर रहे हैं, और इंप्लीमेंटेशन के पहले क्या, इंप्लीमेंटेशन के बाद का, हर एक स्टेज पे जो, जो एग्जीक्यूटिव है वो हमेशा गिरफ्त में है। किसके? पार्लियामेंट के गिरफ्त में है। जैसे आपस में डिस्कशन होता है, हो सकता है लॉज का रिफ्यू-, रिफ्यूजल कर ले, फाइनेंशियल कंट्रोल होता है, नो कॉन्फिडेंस मोशन होता है। इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, मैं आपको बताता हूं कि एक दिन में, अगर एक दिन होता है लोकसभा में तो क्या होता है। ग्यारह से बारह बजे जो होता है एक क्वेश्चन आवर होता है।
सवाल जवाब का सेशन होता है। इसमें क्या होता है कि गवर्नमेंट को जरा चेक में रखा जाए, जरा कंट्रोल में रखा जाए, उसके लिए पूछे जाते हैं। फिर जीरो जीरो आवर होता है, वहां पर कोई भी ऐसी चीज हो रही है, एक दिन एक दिन पहले अगर मान लीजिए कोई दंगा हो गया, कोई ट्रेन का एक्सीडेंट हो गया, या कोई ऐसा नुकसान हो गया, कोई ऐसी बात हो गई, कोई कोई ऐसी व्यवस्था चल गई, वो यहां पर डिस्कस किया जा सकता है। मतलब प्राइस अगर राइज कर दिए, पेट्रोल के राइज हो गए या फिर प्याज के हो गए। उसके बाद लंच टाइम होता है एक से दो, उसके बाद गवर्नमेंट बिजनेस और लेजिस्लेटिव बिजनेस यहाँ पर डिस्कस होता है। राज्यसभा पाँच बजे खत्म हो जाती है, लोकसभा शाम के छह बजे तक होती है। यहाँ पर लॉ बनते हैं, बजट पास होता है। तो यहाँ पर सब में डिस्कशन हो रहा है, इसका मतलब डेलिब्रेशन डिस्कशन हो रहा है, आपस में बातचीत हो रही है। तो यहाँ पर जब भी एक legislature में हर एक पॉलिसी जो भी बात आती है उसके बीच में एक डिस्कशन होता है। मतलब केवल पॉलिसी को आपने रख दिया ये ये पूरा नहीं होता है, ये पॉलिसी कैसे काम करने वाली है, कैसे वर्कआउट किया आपने, क्या आपने रिसोर्सेज कहां से आपको मिलेगी, कहां से पैसे आपको मिलेंगे, हर चीज को डिस्कस करना बहुत आवश्यक होता है। उसके जैसे जीरो आवर है, क्वेश्चन आवर है, इनमें जो जीरो आवर के पहले क्वेश्चन आवर होता है, क्वेश्चन आवर के में हर दिन होता है, ध्यान रखिए हर दिन क्वेश्चन आवर हो गई होगा। यहां पर मिनिस्टर साहब को जो मेंबर्स हैं उनके सवाल के जवाब देने होते हैं, यानी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट की कोई भी है, उन्होंने कहा कि साहब इस बारे में बताइए, मुझे बताइए कि कितने स्कूल नहीं बनाए गए। अब जीरो आवर में जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है वो जो भी सब उस समय चल रहा होता है पूरे देश में, जो प्रेजेंट सिचुएशन हो रही है उसमें लोगों के ऊपर जो भी चीज हो रही है उसके खिलाफ सवाल पूछे जा सकते हैं। और जितने भी जो मोस्टली क्वेश्चन होते हैं वो पब्लिक इंटरेस्ट पे डिपेंडेंट होते हैं। जैसे क्यों प्राइस बढ़ रहा है भाई प्याज का, क्यों जो स्वास्थ्य व्यवस्था इतनी खराब क्यों हो रही है, फूड ग्रेन्स कितने हैं, कोई वीकर सेक्शन है, किसी के ऊपर एट्रोसिटी हो रही है, किसी के ऊपर अत्याचार हो रहा है वीकर सेक्शन पे, कोई ब्लैक मार्केटिंग हो रही है, है ना, काला बाजारी हो रही है, ये सारे सवाल जो होते हैं वो इस समय उठाए जाते हैं। और यहाँ पर क्या होता है, कभी भी आपने जब टीवी में देखा होगा, न्यूज़ में भी देखा होगा कि आपस में बड़ा एक गर्म माहौल पैदा हो जाता है। कई ऐसे एमपी होते हैं वो अपना अपना अपनी तेज आवाज में बात करते हैं, गुस्सा हो जाते हैं, वो हम छोड़ जाते हैं, कभी कभी वेल में चले जाते हैं, जहां पर अध्यक्ष होते हैं ना उसके सामने एक वेल वेल को वेल कहते हैं उसको, वहां वो चले जाते हैं मेंबर्स, और फिर उसके बाद वो प्रोटेस्ट भी कर सकते हैं, बाहर निकल सकते हैं। तो लेकिन आपको समझना पड़ेगा कि ये सब इसलिए हो रहा है क्योंकि वो जनता के लिए बात कर रहे हैं, वो रिस्पॉन्सिबल हैं, वो देश के लिए बात कर रहे हैं। तो इसको इस तरीके से ना लें कि इन्होंने चिल्लाया, चीखा, कुछ बोला। आपको ये देखना चाहिए कि वहां पर वो अपनी बात कहने की कोशिश कर रहे हैं और वो देश के देश के लिए ही वो काम कर रहे हैं। एक और चीज आती है अप्रूवल और रेटिफिकेशन, यानी अप्रूवल मतलब अनुमोदन, अनुमोदन। तो इसके लिए क्या होता है, एक अप्रूवल हो सकता है या फिर नॉन अप्रूवल हो सकता है ना। तो इसमें यह होता है कि अगर बिल बिल में अगर पार्लियामेंट में एक्सेप्ट किया तब तो लॉ बनेगा, हो कई बार ऐसा हो सकता है कि लोकसभा में लोकसभा में एक पार्टी का पार्टी का वो हो, बल हो, लेकिन राज्यसभा में ना हो। जैसे 2014 की बात करें तो बीजेपी में उनके पास लोकसभा में मेजॉरिटी थी, राज्यसभा में नहीं थी, लेकिन 2019 में उन्होंने बहुत सारे स्टेट जीत लिए थे। तो लोकसभा में भी राज्यसभा में भी दोनों में इनको, दोनों में दोनों में इनको बहुमत मिल गया। लेकिन हो सकता है कि लोकसभा में मेजॉरिटी हो, राज्यसभा में ना हो। तो लोकसभा में अपने पास तो करवा दिया, लेकिन उनको राज्यसभा ने जो जो कहा, जब राज्यसभा गया जो जो चेंज किया उनको करना पड़ता है, क्योंकि उनके पास अप्रूवल दोनों का चाहिए। फाइनेंशियल कंट्रोल मैंने बात की थी। फाइनेंशियल कंट्रोल मतलब यह है कि बजट, बजट सीधी सी बात होती है कि हमारे पास इतना पैसा है, हम यहां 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 खर्च करने वाले हैं। तो जो फाइनेंस मिनिस्टर है वो आके खड़े होते हैं, वो पूरे लोग पूरे फुल हाउस के सामने अपनी बात कहते हैं कि हमने ये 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 किया है। इसका मतलब ये है कि जो भी सरकार कर रही है वो कहां से पैसे आ रही है, पैसा क्या आ रहा है और किस तरीके से वो स्पेंड कर रहे हैं, यानी पूरा कंट्रोल जो होगा पैसे का वो पार्लियामेंट के हाथ में होता है, यानी legislature विधायिका के पास फाइनेंशियल कंट्रोल भी होता है। इसका मतलब ये समझ लीजिए कि कोई ओवर स्पेंडिंग करने लगे, कोई गलत कहीं इधर उधर पैसा जा रहा है, एक हमारे पास जो कॉम्प्ट्रोलर और ऑडिटर जनरल होते हैं सीएजी, वो इसमें इन्वॉल्व हो जाते हैं। एक नो कॉन्फिडेंस मोशन होता है, ये बहुत जबरदस्त है। 1989 के बाद क्या हुआ, कई ऐसी गवर्नमेंट थी, ये इनको रिजाइन करना पड़ा, इनको रिजाइन करना पड़ेगा क्योंकि उनको कॉन्फिडेंस ही नहीं मिला, इनको कॉन्फिडेंस ही नहीं मिला क्योंकि ये अपना सपोर्ट जो है कोalition पार्टनर जो अपने एक गवर्नमेंट है जिसके पास जो दो तीन पार्टी मिलके एक सरकार बनाती है, तो कई बार ऐसा हुआ कि एक आ, कुछ मिनिमम कॉमन प्रोग्राम बनाया इन तीनों पार्टियों ने। अब जब ये पावर में आए, इन्होंने बाकी दो पार्टियों की या तीन पार्टियों की बात ही नहीं सुनी, ये लोग अपना कॉमन मिनिमम प्रोग्राम के हिसाब से काम नहीं कर रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि जो ये जो बाकी दो पार्टी है या जो भी पार्टी उनके साथ कोलिशन में है वो पीछे हट जाएगी, इसका मतलब वो गिर जाएगी गवर्नमेंट, गवर्नमेंट गिर जाएगी ना। तो इसका मतलब ये है कि मेजॉरिटी में नहीं रही वो, तो नो कॉन्फिडेंस मोशन पास किया जा सकता है कि ये बताने के लिए कि ये जो है नहीं है पावर, मतलब इनकी पावर मेजॉरिटी नहीं है। अब जो ध्यान रखिए कि जो पार्लियामेंट है, हमने देखा कि कई कई बार ऐसा देखा कि क्योंकि आपस में उनमें एकता नहीं हो पाती है, आपस में बहुत ज़्यादा घर्षण होता है, कई सेशन वो बायकॉट करते हैं, तो जो इम्पोर्टेंट टाइम है, जो समय है, वो बड़ा खर्च हो जाता है और जो बहुत सारे बिल्स पेंडिंग है वो नहीं हो पाते। तो ये सब जो चीज़ें हैं ये थोड़ा सा नुकसान भी करती है।
ये यहाँ पर थोड़ा सा हम इस पर भी ध्यान देंगे कि भाई ये टेकन केयर होना चाहिए, ऐसा ना हो कि बहुत ज़्यादा नहीं होता है लेकिन होता है और फिर इससे नुकसान होता है टैक्स पेयर के मनी का और बाकी समय का। तो अलग-अलग कमिटीज़ होती हैं, एक पार्लियामेंट में अलग-अलग कमिटीज़ होती हैं। तो पार्लियामेंट में कमेटी कौन-कौन सी होती है, क्या काम करती है? जैसे मान लीजिए आपका एक स्कूल है, कॉलेज है ना, वहाँ पर कोई एक इवेंट होना है या अलग-अलग कमेटी है, तो हर जगह एक कुछ समितियाँ होंगी। तो ये समितियों का बहुत ज़्यादा काम है। हमारे पास एक जैसे पार्लियामेंट्री कमेटी में कुछ फाइनेंशियल कमेटी होती है, स्टैंडिंग कमेटी मतलब ये जब पार्लियामेंट शुरू होती है तब से एंड तक ये स्टैंडिंग कमेटी हो जाएगी। स्टैंडिंग मतलब कुछ एडहॉक कमेटी होती है, जैसे कोई बिल आता है उसके लिए स्पेशल कमेटी बना दी गई, कोई एजेंडा है उसके हिसाब से एक स्पेशल कमेटी बना दी गई, तो ये हो सकता है। कुछ एडमिनिस्ट्रेटिव कमिटीज होती हैं। अब पार्लियामेंट का भी तो हिसाब किताब रखना है, वहाँ की लाइब्रेरी है, वहाँ का कुछ है, उसकी कमेटी बना दी जाती है। तो ये जो कमिटीज है इनका बहुत बड़ा रोल होता है, क्योंकि पार्लियामेंट जो होती है वो बहुत कम समय के लिए मिलती है। जैसे पार्लियामेंट हो गया, विंटर सेशन हो गया, इस थोड़े थोड़े समय के लिए मिलती है, हमेशा के लिए रनिंग रन नहीं कर रही होती है। तो समय इनके पास बहुत कम होता है पार्लियामेंट के पास। अगर एक लॉ बनाना है, बिल बनाना है और उसको लॉ बनाना है, तो इस बिल को बहुत अच्छी तरीके से समझना पड़ेगा, इसको इंटेंस पढ़ना पड़ेगा। तो समय का भी अटेंशन जरूरी है। तो समय तो है नहीं यहाँ पे, है ना, कहाँ से पैसा आएगा, कहाँ से कौन बाकी कौन कौन सी मिनिस्ट्री इन्वॉल्व होगी, करप्शन कोई केसेस हैं ऐसे आ गए, कोई करप्शन भी तो हो सकता है, तो ऐसी भी चीज तो आ सकती है। तो, तो समय तो कम है। तो ये सारे काम जो अंजाम देती है, ये उन्नीस सौ तिरासी से जो स्टैंडिंग कमिटीज हैं वो बनी है। मतलब हमारी जो पार्लियामेंट है उसमें कुछ ऐसी कमिटीज होती हैं, जब वो जब पार्लियामेंट बनती है, कैसा आप समझ लीजिए, वहाँ पर एक स्टैंडिंग कमिटीज, अलग-अलग स्टैंडिंग कमिटीज बना देती है। इसका मतलब स्टैंडिंग मतलब हमेशा वैसी ही रहेगी, ये एडहॉक कमेटी नहीं होती कि आई और चली गई, ये हमेशा रहेगी। तो अगर आप कोई करप्शन है तो एक ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी हो सकती है, लोकसभा और राज्यसभा दोनों के मेंबर आके इस मतलब दोनों के मेंबर इसमें होते हैं, तो ये खास तौर पे उस सिचुएशन के लिए जहाँ पर कुछ करप्शन है। तो हमारे यहाँ एक पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी, जैसे मैंने आपको बताया, करीबन ट्वेंटी, बीस से ऊपर डिपार्टमेंटरी रिलेटेड कमिटीज हैं, अलग अलग डिपार्टमेंट से रिलेटेड कमेटी है बीस से ऊपर। तो जो स्टैंडिंग कमेटी है जो हमेशा रहती है, वो ये काम करती है कि भाई जो अलग अलग डिपार्टमेंट है, जो अलग अलग मिनिस्ट्री कह सकते हैं, डिपार्टमेंट कह कह सकते हैं, उनका क्या क्या काम हो रहा है, उनका बजट क्या है, एक्सपेंडिचर क्या है। इसके अलावा स्टैंडिंग कमेटी के अलावा जैसे मैंने आपको बताया था कि जेपीसी, जेपीसी इसको कहते हैं, कि ख़ास तौर पे, ख़ास तौर पे दोनों मेम-, दोनों हाउस के मेंबर होते हैं। अगर कोई जैसे कोई करप्शन वगैरह होता है उसके लिए ख़ास तौर पे इरेगुलरिटीज़ है, पैसे की अगर इरेगुलरिटी है तो उसके लिए एक जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी बन सकती है, दोनों ही हाउसेस से मेंबर लिए जाएंगे। इसमें पार्लियामेंट्री या ये कहे कि पार्लियामेंट्री कमिटीज जो भी सजेस्ट करती है, जो भी एडवाइस करती है, ऐसा बहुत ही कम देखा गया है, बहुत ही कम देखा गया है कि जो गवर्नमेंट है उसे डिसअप्रूव करे। पार्लियामेंट इसे अप्रूव करती ही करती है, क्योंकि ये कमेटियां बनी ही इस कारण से, इसलिए इनकी बड़ी मह-, उनका बड़ा महत्व है। बल्कि मैं कहूँ पा-, पार्लियामेंट जो है वो इन कमेटियों के, के कारण ही चल रहा है। तो पार्लियामेंट अपने आप कैसे अपने आप को रेगुलेट करता है, है ना। पार्लियामेंट एक पार्लियामेंट है, जैसे आपका घर है, आप चार पांच बच्चे हैं घर में, तो पिताजी होते हैं वो आपको रेगुलेट करते हैं, दादाजी हैं वो आपको रेगुलेट करते हैं, है ना। अगर मा-, माता पिता नहीं है तो बच्चे आपस में खिलौनों के लिए लड़ सकते हैं या फिर आपस में कुछ उनके बीच में हो सकता है, है ना। तो उसके लिए एक प्रिसाइडिंग जरूर ऑफिसर ज़रूर होना चाहिए, एक मदर फादर की तरह एक ऐसा आदमी होना चाहिए जो बोले तो बाकी सुने। तो एक प्रिसाइडिंग ऑफिसर होते हैं, जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर legislature के या विधायिका के वो साहब होते हैं, और उनको हम स्पीकर कहते हैं, सभापति कह सकते हैं उनको। तो लोकसभा में जाएंगे चाहे विधानसभा में भी जाएंगे तो वहां पर भी स्पीकर मिलेगा आपको, और लोकसभा में स्पीकर होंगे। और जो राज्यसभा के स्पीकर हैं वो तो खुद ही वाइस प्रेसिडेंट होते हैं। तो अगर कॉन्स्टिट्यूशन एक बाकायदा एक दल बदल कानून के बारे में मैं आपको डिस्कस करना चाहूंगा, इसको हम कहते हैं एंटी डिफेक्शन लॉ, दल बदल कानून। एक साहब है, एक साहब है, मान लीजिए कांग्रेस के टिकट पे ये चुनाव लड़े। अब हुआ ये कि ये जीत गए, उसके बाद उन्होंने देखा कि ये जो स्टेट है वहां पर बीजेपी की गवर्नमेंट बनने वाली है, ये तो कांग्रेस के हैं, अब इनको सत्ता भी चाहिए, ये क्या करेंगे, अपनी पार्टी चेंज कर लेंगे, ये पहुंच जाएंगे बीजेपी में। अब क्यों ये इनको कुछ फायदे चाहिए, हो सकता है इनको पैसे का कुछ एल्योरमेंट हुआ या कोई मिनिस्ट्रियल पोस्ट इनको मिल रही हो, इन्होंने अपना दल ही चेंज कर दिया, तो दल बदल लिया इन्होंने, इसी को हम दल बदल कानून कहते हैं। अपनी पार्टी जब वो चेंज कर रहे हैं तो ऐसा तो फिर हर आदमी कर लेगा, उसके लिए एंटी डिफेक्शन लॉ है। एक फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट हुआ, उसके बाद नाइन्टी वन अपॉइंटमेंट भी हुआ, इसमें क्लियर बता दिया गया कि भाई नाइनटीन एटी फाइव में हुआ ये एंटी डिफेक्शन लॉ, बावनवें संविधान संशोधन के तहत किया गया है। नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट जैसे मैंने बताया, इसमें भी इसमें बात थी, जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर है, जो स्पीकर है, उन, उनका फाइनल डिसीजन होता है कि वाकई कि एक मेंबर ने डिफेक्शन किया है या नहीं किया है।
इन्होंने अनलॉफुल डिफेक्शन किया है कि मतलब दल बदल किया है कि नहीं किया गया है। यानी एक मेंबर मान लीजिए एब्सेंट हो जाता है, पार्टी ने कहा देखो आज बहुत इंपॉर्टेंट वोटिंग है आप आ जाना, तो वो हो सकता है एक साहब है जो उस पार्टी की तरफ ज़्यादा ध्यान ना दे रहे हो आप, वो हो सकता है कि वो ना आए, वो आते ही नहीं है, या फिर अगर वो आ भी जाते हैं तो वो क्रॉस वोटिंग कर देते हैं, वो क्रॉस वोटिंग कर देते हैं। इसका मतलब वो वार्ड जो है वो दूसरी पार्टी के फेवर में वेट कर, वोट कर देते हैं, या उस बिल के जो भी उसकी पार्टी स्टैंड ले रही है उसके विरुद्ध वोट कर देते हैं। ये भी एंटी डिफेक्शन में आता है, ये भी एंटी डिफेक्शन। फिर से मैं बताता हूं, एक साहब है जो अपने दल ने उनको बुलाया कि आज आप हमको वोट करने आएंगे, हमारे इसमें वोट कर, वो आए नहीं, एब्सेंट रह गए। या अगर वो आते भी हैं तो उनकी पार्टी जो कह रही है उस हिसाब से वोट नहीं करते, वो दूसरी पार्टी जो कह रही है उसके हिसाब से वोट कर देते हैं, क्रॉस वोटिंग। तो यहां पर हो गया मसला, इसे हम एंटी डिफेक्शन, ये सब एंटी डिफेक्शन में आता है। तो हमने क्या देखा कि legislature जो है या जो हमारी विधायिका है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट, डेमोक्रेसी की बात करें तो बहुत बड़ा इसका रोल होता है। legislature यानी कि विधायिका एक ऐसी बॉडी है, वो लोगों के विश को, लोगों के एस्पिरेशन को प्रेजेंट करती है और उनके पास अच्छी खासी पावर होती है, लेकिन रिस्पॉन्सिबिलिटी भी उतनी होती है। लोगों के लिए काम करते हैं, लोगों के लिए काम करते हैं और सबसे ऊपर की legislature को पावर मिली हुई है। तो ये बात हुई इस चैप्टर की। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी आप सभी की।